नमस्कार दोस्तों, आज फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो हमारी हमेशा यही कोशिश रही है कि हमारे जितने भी किसान भाई हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो का लाभ ले सके और उनको एक नई जो फसल की तकनीक है उसके बारे में बताया जा सके, जिससे कि जितने हमारे किसान भाई हैं जो ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं उनको एक अच्छा उत्पादन भी मिले और पैसा भी मिले, और जिससे कि वो परंपरागत खेती छोड़कर कुछ ऐसा नया करे जिसमें रोज़ नया पैसा आए और उस पैसे से उनका आर्थिक स्थिति जो है वो मजबूत हो। तो दोस्तों आज हम पहुँचे हैं ऐसे ही एक खेती करने वाले प्रगतिशील किसान के पास में। देख सकते हैं ये जो है यहाँ पर इन्होंने जो है गेंदे के फूल की खेती की हुई है। और इससे पहले क्या है कि ये आ, गन्ने की और गेहूँ की और इस तरह की जो है परंपरागत खेती किया करते थे, लेकिन उसमें ज़्यादा मुनाफा और सीजनल फसल होने के कारण उसकी वजह से जो है पैसे की बड़ी समस्या रहती थी, जिसकी वजह से जो है इन्होंने जो है अपनी खेती का जो है प्रारूप जो है वो चेंज किया और इसके पश्चात ये जो है अब फूलों की खेती करना शुरू कर दिया है इन्होंने। और अब फूलों की खेती से ये एक अच्छा लाभ और एक अच्छी इनकम ले रहे हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, एक तो फूलों की खेती में इतनी लागत नहीं है और इनकम जो है वो आपको जो है बड़ी बेहतरीन जो है इनकम होती है। अभी क्या है कि शादी का सीज़न भी शुरू होने वाला है और अभी जो है दीपावली का सीज़न चल रहा है, तो इस समय पे जो है इनको बहुत अच्छा जो है इनकम और मुनाफा इसका हुआ। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी पैदावार फसल जो है गेंदे की आप देख सकते हैं। यहाँ दूर दूर तक सभी पौधे जो हैं अच्छे हुए हैं और अच्छा जो है जो फसल है अच्छी पैदावार जो है हो रही है। और यहाँ पर जो है ये इसकी जो है छटनी कर रहे हैं। तो अभी हम पूछेंगे इनसे कि इससे कितनी, अभी पूछेंगे इनसे, मिलेंगे, जानेंगे कि फूलों की खेती किस तरह से की जाती है, क्या मुनाफा है, क्या वाकई ही फूलों की जो खेती है वो फ़ायदेमंद है या नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ बहुत ही लाजवाब पुष्प जो हैं खिले हुए हैं। मैं, मैंने देखा तो मेरा मन प्रफुल्लित हो गया। और इस तरह की जो फसल है, फसल की पैदावार आप देख सकते हैं चारों तरफ जो है फूलों का जो ग्रोथ है, जो फूल दिख रहे हैं आपको, बड़ा ही अच्छा और सुसज्जित तरीके से जो है एक ही लाइन में जो है एक ही साइज़ के जो है फूल लगे हुए हैं।
बड़ा ही मनमोहक, रोचक दृश्य है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं और लेते हैं इन प्रगतिशील किसान का इंटरव्यू और बताते हैं क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है गेंदे की खेती के। तो नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
तो सर आपने अपने बारे में बताएँगे कुछ कि हाँ।
जी मेरा नाम आशीष है और मैं गांव बड़कली ज़िला मेरठ का रहने वाला हूँ।
जी।
जी।
तो ये जो फूलों की जो खेती है, आप ये कितने समय से कर रहे हैं और क्या क्या खर्चा इसमें आता है और किसान किस तरह से जो है ये इस तरह की अच्छी पैदावार जो है फूलों की खेती से ले सकता है?
जी। मैं गेंदे की खेती जो है मतलब इसी साल जनवरी से कर रहा हूँ।
हम्म।
जनवरी जनवरी में हमने पहली फ़सल लगाई थी, जो हमारी मई तक लगभग चली और 16 अगस्त को ये दूसरी फ़सल लगाई हुई है।
हम्म। जी। हम्म।
और ये जो है मतलब अब स्टार्टिंग है
हम्म।
और काफ़ी बेहतरीन किसानों के लिए अच्छी इनकम का स्रोत और सबसे बड़ी बात डेली इनकम।
हम्म। हम्म। डेली इनकम है।
जी।
रोज़ाना जैसे अभी कहते हैं, अभी जो लोग हैं, जैसे किसान जो खेती करते हैं, वो गन्ना जो मील पर डालते हैं, उसका पैसा जो है अभी तक आया नहीं है लोगों का कई बार।
जी। जी।
तो उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं जैसे ही इसकी खेती की है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, डेली अपना शाम के टाइम मंडी देखा हो, अपना फूल, अपनी फ़सल और सुबह जाकर पेमेंट ले लो।
हम्म। अच्छा। हम्म। साथ के साथ पेमेंट नहीं मिलती?
साथ के साथ वही हो जाए, साथ के साथ ही शाम को घेरो, सुबह ले लो,
अच्छा।
हफ़्ते में ले लो, आपकी नहीं नहीं, कोई इशू नहीं।
अच्छा तो मतलब पेमेंट का कोई ऐसा इशू नहीं है? पेमेंट हैंड टू हैंड है और साथ मतलब नगद का काम है, जैसे सब्जी में साथ के साथ मिलता है वैसे ही उस सेम प्रोसेस है।
हैंड टू हैंड नगद नगद, वही सेम सेम प्रोसेस सारा। जी जी।
तो इसमें जो है बचत का क्या हिसाब है, जैसे कि आपने आप कितना लगा चुके, कितना इससे कमाया?
देखिए, बचत डिपेंड करती है मंडी के रेट पे
अच्छा।
और हमारी जो प्योद है वो किस किस्म की है।
हम्म।
अगर जो हमारी प्योद अच्छी है और जो है मतलब रेट अच्छा है मंडी के मंडी के अंदर तो किसान एक बीघे में कम से कम
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जो है मतलब पचास से साठ हज़ार रुपये तो आराम से बना सकता है।
मतलब एक बीघे में पचास से साठ हजार रुपये और कितने दिन की खेती में केवल?
जी बिल्कुल। ये लगा लो आप जो है जनवरी से मई, चार पाँच महीने।
चार पाँच महीने में। मतलब गन्ने की फसल में हमें एक साल का इंतज़ार करना पड़ता है, तब जाके हम पचास हज़ार की भी फसल नहीं कर पाते।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
कई बार मिल में डालते हैं, वहाँ भी जो है काटा जाता है, कर्दा काटा जाता है और भाड़ा आने का जाने का बहुत सारी समस्याएं हैं।
जी बिल्कुल।
और यहाँ आप एक बीघे से आराम से बिना ज़्यादा खर्च किए पचास हज़ार रुपये आराम से कमा सकते हैं। तो एक बीघे में खर्चा कितना आ जाता है लगभग?
लगभग मान के चलिए अगर जो लेबर का, जुताई का, प्योद, दवाई सब कुछ लगाएँ तो मैक्सिमम आठ से दस हज़ार।
आठ से दस हज़ार, सारा कुछ लगा के।
जी, सब कुछ।
उसके पश्चात जो आपकी मोटी मोटी बचत है, अगर हम लगा लें तो चालीस चालीस हज़ार रुपये की आपकी बचत है।
चालीस। जी बिल्कुल।
तो आपने ये जैसे गेंदे की ही खेती की है, लेकिन लोग जो है कई बार गुलाब की या फिर किसी और चीज़ की खेती करते हैं तो उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। देखिए वो तो सबका अपना अपना एक्सपीरियंस है।
हम्म।
मेरा एक्सपीरियंस इसमें है तो मैं इसी के बारे में बता सकता हूँ। गुलाब की खेती अच्छी है, अगर जो कोई किसी के पास एक्सपीरियंस है तो वो कर सकता है।
अच्छा मतलब आपका कहने का मतलब ये है कि यदि आपको एक्सपीरियंस है गेंदे की खेती का तो गेंदे की करें, गुलाब का है, बिना एक्सपीरियंस के कुछ नहीं है।
बिल्कुल, बिना एक्सपीरियंस के कुछ नहीं है भाई। नहीं नहीं, मार खा जाओगे।
तो अगर आपको अच्छा इनकम या फिर अच्छा पैदावार लेनी है तो आप वही काम करें जिसके बारे में आपको जानकारी हो, है ना?
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो अभी ये तुड़ाई कब तक चलेगी इस फ़सल की?
लगभग लगभग दिसंबर तक।
दिसंबर तक।
जी।
ये फ़सल आपने कब उगाई थी?
ये सोलह अगस्त।
16 अगस्त को।
हम्म।
और आज हम जो हाँ।
थोड़ी ये लेट वैरायटी है। साठ से पैंसठ दिन में जो चालू होती है, तीस से पैंतीस दिन वाली भी आती है।
हम्म। लेकिन अभी जिस हिसाब से हम देख रहे हैं कि फूल जो है ना, फूल अपने मतलब पूरे परम सीमा, चरम सीमा पे है, अच्छी पड़ाव पे।
नहीं जी, अभी नहीं है।
अच्छा अभी पूरा नहीं है,
अभी पूरा नहीं है, अभी तो स्टार्टिंग है।
ये स्टार्टिंग रेंज है।
जी स्टार्टिंग है। अब जिस टाइम होगा उस टाइम तो आपको एक भी हरा पत्ता नहीं चमकेगा, सिर्फ़ फूल ही फूल चमकेंगे।
तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं ये जो वैरायटी है, ये वैरायटी अभी स्टार्टिंग में जो है आप देख सकते हैं कि पौधे कितने लदे हुए हैं, लेकिन जब ये अपने फुल फ्लैज में होगा तो आपको जो है खेत में हाथ रखने की भी जगह इसमें दिखाई नहीं देगी। और फूलों की खेती एक ऐसा बिजनेस है दोस्तों जो हर सीज़न में चलता है, इसका कभी सीज़न ऑफ नहीं होता। कभी पूजा, शादी, ब्याह, सब तरह की चीज़ों में इसका प्रयोग किया जाता है।
चलता ही रहता है।
तो सर आप हमारे जो दर्शक हैं उनको क्या संदेश देना चाहेंगे, जो युवा किसान है, जो आजकल इन चीज़ों में पिसा हुआ है, जिसके जो आर्थिक स्थिति से जूझ रहे हैं, उनका पैसा टाइम पे नहीं आता है, किसी और धंधे में वो दस पंद्रह हज़ार की नौकरी करने के लिए शहर चले जाते हैं गांव छोड़कर, तो आप उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
भाई ये कहना चाहूँगा, अगर जो आपके पास फ़सल की सप्लाई है, मंडी वगैरह नज़दीक है तो करो।
हम्म हम्म। नहीं, मंडी तो ऑब्वियसली गांव के आसपास दूर भी अगर 10-20 किलोमीटर भी जाना पड़े।
नहीं, हर हाँ दस बीस किलोमीटर तक भी कोई दिक्कत नहीं है।
अभी मैं पीछे
देखो, किसान अगर जो फ़सल उगाता है उसकी मंडी ना मिले तो किसान की फ़सल बेकार।
हम्म। नहीं नहीं वो बात आपकी ठीक है, लेकिन
अगर हाँ आप उसे पहुंचा सकते हो मंडी तक तो बेस्ट है, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। अभी हमारे एक किसान किसान से बात हुई थी, वो मुजफ्फरनगर से फूल गुलाब के दिल्ली मंडी में पहुंचाते हैं।
डेली इनकम। बिल्कुल, यहाँ से, हमारे यहाँ से भी दिल्ली मंडी में डायरेक्ट पहुँचाते हैं, लेकिन वो है, वो बड़े किसान हैं जो जिनके पास।
तो डिस्टेंस वहाँ से बहुत है, जबकि यहाँ नज़दीक में फूलों की बहुत सारी मंडियाँ होती हैं।
जी। हम्म।
लोग अपने इसमें ज़र
ये छोटे किसानों के लिए भी बेस्ट है।
मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप मंडी में ही दो माला बना के बेच सकते हैं, बहुत सारी सप्लाई घरों में लगा सकते हैं।
वो तो देखो आपने, आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जो छोटे किसान के लिए जो पाँच बीघे, सात बीघे, दस बीघे, यानी पाँच एक एकड़ या दो एकड़ वाले हैं, उनके लिए गन्ने की खेती से बेहतर ये है।
हम्म। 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 मतलब जो भी पारंपरिक चाहे गेहूँ की हो,
पारंपरिक में भाई नहीं बचा सकते।
आपको जो है ना कुछ ना कुछ हटके आपको सोचना पड़ेगा।
हट के सोचना पड़ेगा पक्का।
तो लगभग अगर किसी के पास पाँच बीघे खेती है तो वो आराम से ढाई लाख रुपए साल के आराम से बचा सकता है, कम से कम।
कम से कम। जी।
मतलब साल में तीन बार फ़सल ले सकता है इसकी, दो बार दो बार, और खर्चा भी कम है।
दो बार। जी। खर्चा कम।
तो एक बीघे में आप अभी आपने कितने बीघे लगाया हुआ है?
अभी तो एक बीघा है।
एक बीघा आपने लगाया है।
इस साल करके देखा है, अब नेक्स्ट टाइम जो है मतलब अब जनवरी में जो लगेगा तो तीन बीघे कर देंगे।
हम्म। अच्छा मतलब आप जो है वो बढ़ाते चले जाएँगे।
बड़ा।
पहले इसमें भी ईख उगाते थे, आप देख सकते हैं ये जो पीछे जो है ये भी इनका खेत है, इसमें ईख है।
हाँ पहले।
लेकिन इस बार का जो प्रोडक्शन और आ, फ़सल को देखते हुए ये सोच रहे हैं कि जो आ, इसको जो है गन्ने की खेती से इसको जो है फूलों की खेती में परिवर्तित किया जाए। तो दोस्तों दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर हमें अवश्य बताएँ। यदि किसी भाई को एक्सपीरियंस चाहिए फूलों की खेती के बारे में कुछ जानना हो तो तो वो कमेंट्स कर सकते हैं, या फिर हम नंबर भी इसमें शेयर कर देंगे इनसे पूछने के बाद।
हाँ कॉन्टैक्ट नंबर डाल दो मेरा।
अगर आप फूलों की खेती करना चाहते हैं तो आप जो हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, हम आपको तुरंत उसके बारे में पूर्ण जानकारी दी जाएगी, कौन सी दवाई, बीज कहाँ से मिलेगा, प्योद कहाँ से मिलेगी, वो सारी जानकारी हम आपको देंगे। हमारा निरंतर प्रयास यही रहता है कि हमारे जो किसान हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा खुशहाल हों, समृद्ध हों और ज़्यादा से ज़्यादा वो आर्थिक संपन्नता अपने परिवार में, अपने समाज में दे सके। तो दोस्तों आज की वीडियो हम इसी जानकारी के साथ समाप्त करते हैं। आगे की वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब के लिए तब तक जय हिंद, जय भारत। आगे की वीडियो में आपसे फिर से मिलेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, आगे की वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात करते हैं।